Welcome back to my channel और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी panipoorichat जो सभी को बहुत पसंद आती है, ख़ास तौर से बच्चों को, बड़ों को और बूढ़ों को भी आ जाती है अगर उन्हें पसंद है खाना तो। तो वैसे मेरा कहने का मतलब ये है कि ये एक ऐसी चीज़ है जो सभी खाना चाहते हैं और अगर किसी के सामने हम लेकर जाएंगे तो वो नॉर्मली मना नहीं कर पाएगा कि हमें ये नहीं खाना है। और बनाना बहुत आसान है। और वैसे ये जो ठेले वाले हैं वो तो इस तरह से बना के देते हैं, लेकिन इस टाइम ऐसा है कि हम नहीं बाहर का खाना पसंद कर रहे हैं, तो ये पानी पूरी आप एक तो रेडीमेड मिलती है तो उसे आप फ्राई करके और घर में बना सकते हैं, और नहीं तो आप ये बना लीजिए और उसके बाद ये चाट बनाइए। नहीं भी फूलेगी तो उसकी चाट तो बहुत अच्छी बनेगी। तो इसके लिए हमने लिया है, पहले इसकी हम हरी चटनी बनाएंगे। तो हरी चटनी बनाने के लिए हमने पुदीना, हरा धनिया, प्याज, हरी मिर्च और थोड़ी सी हमने एक कच्ची कैरी को छील कर और उसे काट लिया था। तो इसकी पहले हम इसे ग्राइंडर में डालकर इसकी हम चटनी बनाएंगे। तो इन सारी चीज़ों को हमने धोकर अच्छी तरह से और इसकी हम पीस कर इसकी पहले हम चटनी बना लेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमने इसमें डाल दी हैं। उसके बाद थोड़ा सा नमक डालकर और इसे हम बारीक पीस लेंगे। थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम पानी ताकि अच्छी तरह से बारीक पिस जाए। तो इस तरह से हम घर पे बहुत अच्छी इसकी चटनी बनती है तो वो बना सकते हैं। और आप चाहें तो इमली की या जो अमचूर है उसकी मीठी चटनी घर पे बना लें, और नहीं तो सॉस भी चलेगा। तो ये हम हमने इसे पीस लिया है और ये हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। और हमने तीन चार आलूओं को अच्छी तरह से उबाल लिया था और चने को हमने भिगा कर रख दिया था और चनों को हमने बॉयल भी कर लिया है। तो आलूओं को छील कर उस मैश कर लेंगे और जो चने हैं बॉयल किए हुए वो चने इसमें हम मिक्स कर देंगे। ये आलू का मसाला है और जो पानी पूरी में हम भरेंगे। और इसमें हमने जो कटी हुई प्याज है वो डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि जो चाट बनाएंगे उसमें भी हम नमक ऐड करेंगे। और बारीक कटी हुई प्याज इसमें डालकर और उसे मिक्स कर लेंगे। तो ये पानी पूरी में भरने का जो मसाला है वो तैयार हो गया है हमारा।
थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन मेहनत करने के बाद जब इसे हम खाते हैं तो उसका जो मज़ा है वो बहुत ही आता है और बहुत टेस्टी लगती है। और साथ ही हमें इस बात का डर नहीं रहता है कि बाहर से खा के आए हैं तो कोई पता नहीं कैसा है और किस तरह से उसे बनाया गया है। तो साफ़ सुथरी तरीके से हम घर पर ही इस तरह की चीज़ें बनाकर सबको खिला सकते हैं और ख़ुद भी खा सकते हैं। तो ये हमारा आलू का जो मसाला है वो रेडी हो गया है। और इसके बाद हमने थोड़ा सा ताज़ा दही लिया है और इसे हम मिक्सी में डालकर अच्छी तरह से इसे फेंट लेंगे ताकि जो अच्छे से ये फिट जाए और इसमें कोई गुठलियाँ नहीं रहें, क्योंकि दही जमाते हैं तो थोड़ा उसमें रहता है। तो इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है और दही गाढ़ा होना चाहिए, इसमें हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। तो ये इस तरह के देखो गाढ़ा दही हमने ले लिया है और ये चाट में डालने के लिए दही हमारा तैयार हो गया। इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी पिसी हुई शक्कर और थोड़ा सा काला नमक। और शक्कर हमने, ये ऑप्शनल है, आप डालें या ना डालें, क्योंकि हल्का सा मीठा जो दही होता है वो पानी पूरी की चाट में बहुत इसका अलग ही टेस्ट होता है। अब हमने लिए हैं मसाले, इसमें हमने हरी और ये सॉस है ही, थोड़े से बारीक सेव है, लाल मिर्च है, थोड़ा सा गरम मसाला है, अमचूर पाउडर है और ये हरी चटनी है। और ये सॉस ले लें आप या मीठी चटनी ले लें, और काला नमक है, जीरा पाउडर है, अमचूर पाउडर है और ये हमने पानी पूरी ली है। अब इन मसालों को थोड़ा सा हरा धनिया है और बारीक कटा हुआ प्याज है। तो ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी चीज़ें आपको पसंद हैं वो आप ले लें। अब सबसे पहले एक प्लेट में हम ये टिक्की को इसमें अंगूठे की सहायता से छेद करके और जो आलू की जो स्टफिंग बनाई है वो इसमें हम भर के और पूरी प्लेट में हम रख लेंगे। और ये चीज़ आप तभी करें जब आप खाना, मतलब जब खाने जा रहे हैं तभी बनाएं, क्योंकि अगर पहले से बना कर रखेंगे तो ये चटनी की वजह से जो ये पानी पूरी है वो सॉफ्ट हो जाएगी, गल जाती है। तो ये जब आप खाने चलें तुरंत ही आप बनाएं और तैयारी आप पहले से करके रख लें। और इस तरह हमने ये सारी चीज़ें इसमें जो आलू की स्टफिंग है वो पूरी जो पानी पूरी में भर के रख ली है। और अब थोड़ा थोड़ा सा ऊपर से हम इसमें प्याज डाल देंगे बारीक कटी हुई।
और इसके बाद जो हमने दही लिया था, फेंटा हुआ गाढ़ा दही मीठा, और वो दही इसमें हम चम्मच की सहायता से सभी में डालेंगे। तो एक ही करके हमने चम्मच की सहायता से दही पूरे जो पानी पूरी है उसमें सब में डाल दिया है। और ये सब काम आप तभी करना जब आप खाने के लिए किसी को दे रहे हैं या खुद खा रहे हैं, तो तुरंत ही बनाओ तो बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद ये हमने मीठी चटनी ली है और मीठी चटनी हमने पहले से ही बनाकर रख ली थी इमली की। इसकी जगह आप सॉस भी ले सकते हैं, अगर आपके पास मीठी चटनी नहीं है तो आप सॉस भी डाल सकते हैं। और ये हमने जो मीठी चटनी है वो सारे पानी पूरी पर अच्छी तरह से फैला दी है। और इसके बाद जो हमने हरे धनिया और पुदीना की चटनी ग्रीन बनाई थी और ये सारे पानी पूरी के ऊपर हम डाल देंगे। और इन सब का एक जो मिक्स होके जो टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप इस तरह से बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे, फिर से थोड़ा सा हमने चटनी है वो डाल दी है। और जो लाल मिर्ची है, अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो डालें, नहीं तो आप ना डालें। अगर बच्चे खा रहे हैं तो आप लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं करें। उसके बाद थोड़ा सा ये भुना हुआ जीरा पाउडर हमने डाल दिया है ऊपर से। और थोड़ा सा गरम मसाला हल्का सा बिल्कुल, और नमक है, और थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दिया है या चाट मसाला डाल दें। इन सारे मसालों को अच्छे से पूरी जो पानी पूरी है उनके ऊपर अच्छे से फैलाना है हमें। और फिर आलू भुजिया है, ये बारीक वाले सेव, वो हम सबके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। और ये काम हमें फटाफट करना है, क्योंकि नहीं तो ये चटनी की वजह से जो पानी पूरी है वो सॉफ्ट हो जाएँगी। वैसे खाओ तो वैसे भी अच्छी लगती है। और उसके बाद हमने ऊपर से डाल दिया है हरा धनिया।
तो ये हमारी चाट रेडी है खाने के लिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए, लाइक और शेयर कीजिए। और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video and please press the bell icon ताकि जो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच जाए और आप इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो देखें। तो आने वाले नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए। धन्यवाद आपका।